हेलो, आज हम बात करेंगे learn how to locate countries और रीजन्स पार्ट 3 के बारे में, क्योंकि मैं पहले पार्ट 1 और पार्ट 2 बना चुका हूँ, सो आप प्लेलिस्ट में जाकर चेक कर सकते हैं। और मैं हूँ Raj Kamal, तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो आज हम बात करेंगे यूरोप के बारे में, क्योंकि पिछला वीडियो मैंने बनाया था वो एशिया पर बनाया था। तो यूरोप में अगर आपको किसी भी कंट्री का लोकेशंस या रीजन्स पता करना हो तो आप यूरोप को भी कई भाग में डिवाइड कर सकते हैं। जस्ट लाइक मैंने डिवाइड किया Russian Area of Influence, फिर से British Isles, Balkan, West Europe और Central Europe में। तो सबसे पहले ये जानते हैं कि Russian Area of Influence जो यूरोप में है वो कौन सा रीजन कहलाता है कहलाता है। तो सबसे पहले ये हो गया एक ब्रॉड रशिया, मतलब रशिया हो गया वर्ल्ड्स बिगेस्ट कंट्री। लेकिन ये जो रशिया है वो दो कॉन्टिनेंट में फैला हुआ है। पहला है पहला ये है यूरोपियन पार्ट और दूसरा ये है एशियन पार्ट। तो आज हम यूरोपियन पार्ट के बारे में बात करेंगे। तो यूरोपियन पार्ट में उसका जो ये जो पार्ट है उसमें उस रशिया की बहुत सारी इन्फ्लुएंस है, बहुत सारे कंट्रीज़ पर बहुत इन्फ्लुएंस है। जस्ट लाइक अगर मैं बात करूँ तो ओल्ड सोवियत यूनियन के बारे में बात करूँ तो सोवियत यूनियन जो था वो बिल्कुल ऐसे था, ऐसे था। तो इसमें जस्ट लाइक अगर आप ऊपर के कुछ कंट्रीज़ को देखेंगे तो जस्ट लाइक आपको ये कंट्री पता चलेगा, Latvia, Lithuania, Estonia, Belarus, Ukraine, फिर से आर्मेनिया, जॉर्जिया का कॉकस के रीजन में आता है। तो यहाँ पर आपको जो मालूम चलेगा कि फिर से माल्डोवा, बहुत सारा जो कंट्रीज़ है उस पर आज भी रशियन इथनिक लोग रहता है, जिस पर रशिया बहुत ज़्यादा डोमिनेंस उन कंट्री पर रखता है। फिर से अगर मैं बात करूँ तो Eastern Europe के बहुत सारे कंट्री जस्ट लाइक रोमानिया, फिर से बुल्गारिया, फिर से ग्रीस, उस पर भी बहुत ज़्यादा रखते हैं, क्योंकि उसका जो चर्च है ईस्टर्न ऑर्थोडॉक्स चर्च, उससे भी वो बहुत ज़्यादा प्रभाव रखता है। जस्ट लाइक इस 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 मैप के ज़रिए हम समझेंगे कि ये जो जॉर्जिया है, वो जॉर्जिया है, यहाँ पर भी वो बहुत सारा दखल रखता है। आर्मेनिया में, फिर से अजरबैजान को टेक्निकली लोग बोलता है एशिया का पार्ट है, बहुत सारे लोग बोलते हैं कि ये यूरोप का पार्ट है, लेकिन ये Russian Area of Influence में रहता है। सो, आगे हम बात करेंगे यहाँ पर एक Baltic Countries के बारे में, जिसको मैंने बताया। अगर बड़ा वाला मैप में मैं आपको बता सकूँ तो ये तीन छोटा सा देश है। ये तीन छोटा सा देश जो है वो अभी न्यूज़ में बहुत ज़्यादा है। जस्ट लाइक अभी रशिया यूक्रेन में लड़ाई चल रहा है, उस बीच में यह पहला कंट्री एस्टोनिया, फिर लातविया, फिर लिथुआनिया और ये है रशिया। तो रशिया से बाहर उसका एक स्टेट आता है, एक उसका राज्य आता है, उसका नाम है ये कालिनिनग्राड। ये बाल्टिक सी को टच करता है। तो यहाँ पर जो मेनलैंड रशिया है ये इससे वो काफ़ी दूर है। तो इस, तो जो मेनलैंड रशिया है उसको अगर रशिया में अगर उसको कालिनिनग्राड अपनी अपनी इनक्लेव में जाना हो तो उसको पार करना पड़ता है। जस्ट लाइक वो बेलारूस से होकर के फिर से लिथुआनिया में थोड़ा सा कुछ दूर कुछ दूरी तक लेकर रेलवे लाइन जाता है, उसके बाद से कालिनग्रेड कालिनग्राड में जाता है। फिर से वो डायरेक्ट अगर देखा जाए तो लातविया में घुसता है, फिर लिथुआनिया में, फिर कालिनिनग्राड में जाता है। तो ऐसे उसको काफ़ी मुश्किल का सामना करना पड़ता है। और ये जो तीनों देश है, ये तीनों देश पहले ही NATO के मेंबर बन चुके हैं, इसलिए ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। सो आगे हम बात करते हैं British Isles के बारे में। तो British Isles उसे कहते हैं जो ब्रिटेन और आयरलैंड से मिलकर बना है, ब्रिटेन और आयरलैंड से मिलकर बना है। जस्ट लाइक ये स्कॉटलैंड, इंग्लैंड, वेल्स और नॉर्दर्न आयरलैंड मिला मिलकर यूके बनता है, मीन्स यूनाइटेड किंगडम बनता है। और ये रिपब्लिक ऑफ आयरलैंड जो कि नाइनटीन हंड्रेड ट्वेंटीज़ में यूके से आज़ाद हो गया था। और यहाँ पर जस्ट लाइक मैं आप बोलूँ तो इंग्लैंड एक सेपरेट कंट्री है, स्कॉटलैंड एक सेपरेट कंट्री है, वेल्स एक अलग सेपरेट कंट्री और नॉर्दर्न आयरलैंड एक सेपरेट कंट्री। ये चारों कंट्री मिलकर ग्रेट ब्रिटेन या यूनाइटेड किंगडम बनाता है। इसलिए कि अगर आप अभी रिसेंटली वर्ल्ड चेस ओलंपियाड चल रहे जो कि चेन्नई में हो रहे हैं, वहाँ पर आप देखेंगे तो इंग्लैंड की भी टीम भी आई हुई है, स्कॉटलैंड की टीम भी आई हुई है और वेल्स की टीम भी आई हुई है। सो आगे हम बात करते हैं यहाँ पर यूरोप के बारे में। यूरोप आके अब आप बोलेंगे कि ये British Isles है वो कहाँ है, क्यों इसको British Isles कहा जाता है? क्योंकि ये जो मेन लैंड यूरोप है, ये जो आप बोल सकेंगे ये जो मेन लैंड यूरोप है इससे वो दूर है, ये एक आइलैंडिक कंट्री है। जैसे कि ये आइलैंड आइसलैंड जो है ना वो काफ़ी दूर हो गया, वो नॉर्थ पोल के करीब है। लेकिन यहाँ पर जो यूनाइटेड किंगडम एंड आयरलैंड जो है, रिपब्लिक ऑफ आयरलैंड, उसे British Isles इसलिए कहा जाता है क्योंकि ये मेन लैंड जो कॉन्टिनेंटल यूरोप है उससे दूर है, ये आइलैंडिक कंट्री है। सो आगे हम बात करेंगे Balkan रीजन के बारे में। तो Balkan रीजन उसे कहा जाता है। बाल सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ कि आखिर में Balkan क्या कहता है। मान लीजिए कि ये बहुत बड़ा एक रीजन हो गया, इस रीजन को में बहुत सारे छोटे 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 देश हैं, तो उनको Balkan कहा जाता है। दैट्स वाई अगर आपको अगर हमारे इंडिपेंडेंस स्ट्रगल जब हो रहा था उस समय हमारे जो आयरन मैन जो थे सरदार वल्लभ भाई पटेल, उन्होंने कहा था कि मैं भारत को एक रखना चाहता हूँ, मैं भारत को एज अ Balkan के रूप में नहीं देखना चाहता हूँ कि हैदराबाद एक अलग स्टेट हो गया, जम्मू एंड कश्मीर एक अलग कंट्री हो गया, हैदराबाद अलग हो गया, फिर से केरला अलग हो गया, मध्य प्रदेश अलग हो, यूपी अलग हो, ये सब अलग अलग देश, मैं इनको देश के रूप में नहीं देखना चाहता हूँ। इन सबको मैं एक ही यूनिटी, एक ही कंट्री के रूप में, मीन्स इंडिया के रूप में मैं देखना चाहता हूँ। लेकिन असली में Balkan जो है यू, यूरोप के सदर्न साइड में आता है। इतना बड़ा रीज़न है, मतलब ये ये पूरा रीज़न भी भारत से बहुत छोटा है। इसके बावजूद इसमें देखेंगे तो बहुत सारे कंट्री, जस्ट लाइक आप देखेंगे तो क्रोएशिया है, बोस्निया एंड हर्जेगोविना है, सर्बिया है, कोसोवो है, मॉन्टेनिग्रो, मैसेडोनिया है, अल्बानिया है, बुल्गारिया है, रोमानिया है, मोल्डोवा है। तो यहाँ पर ये सब कंट्रीज़ मिलकर Balkan रीजन बनाती है। अब देखेंगे कि Balkan जो साउथ में ये सब पूरा ये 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 जिसको मैं इंसर्कल कर रहा हूँ, ये ब्लैक सी को भी टच करता है, एजियन सी, आयन सी और एड्रियाटिक सी को भी टच करता है। तो इसे हम Balkan बोलते हैं। मीन्स एक बहुत बड़ा लैंड मास है जो कि कई सारे सेपरेट एंटिटीज़ में बटा हुआ है। सो, अब हम आगे में बात करेंगे वेस्ट यूरोप के बारे में। तो वेस्ट यूरोप आखिर में कहा क्या जाता है? तो यहाँ पर मैंने NATO का मैप लिया है। वेस्ट यूरोप उसे कहा जाता है जो कि Russian Area of Influence से कोल्ड वार के टाइम सेपरेट करता था। जस्ट लाइक अगर मैं बात करूँ तो ये British Isles हो गया, British Isles हो गया, उसके बाद से ये स्पेन हो गया, पोर्टुगल हो गया, फ्रांस हो गया, ये बेल्जियम हो गया, नीदरलैंड्स हो गया, ये नॉर्वे हो गया, ये जर्मनी हो गया, ये छोटा सा डेनमार्क हो गया, इटली हो गया। तो ये सब सारी जो कंट्री है ये मिलकर वेस्ट यूरोप बनाती है। हालांकि मैं आपको बता दूं कि वेस्ट यूरोप जो है वो एक तरीक़ा से जो मॉडर्न वर्ल्ड जियोपॉलिटिक्स है, मॉडर्न वर्ल्ड है, उसकी जो न्यू बोल सकते हो वो you waste Europe से ही रखी गई। जस्ट लाइक मैं आपसे मैंने अपना वीडियो इंग्लिश में बनाया, मैं भले हिंदी में बोल रहा हूँ, लेकिन आप जो भी देखेंगे कंप्यूटर में, बुक, स्कूल में आप पढ़ते होंगे इंग्लिश में पढ़ते होंगे। तो इंग्लिश कहाँ से आई? तो इंग्लैंड से। फिर से बहुत सारे अफ्रीका के लोग फ्रेंच भाषा बोलते हैं, तो फ्रेंच कहाँ से आई? तो फ्रांस से। और लैटिन अमेरिका में तो बहुत ज़्यादा पॉपुलर है स्पेनिश, तो स्पेनिश कहाँ से है? स्पेन से। फिर ब्राज़ील में सबसे ज़्यादा बोला जाता है क्या? तो पोर्टुगीज़। पोर्टुगीज़ कहाँ से है? तो पुर्तगाल से। फिर से हम कॉन्गो के बारे में बात करेंगे तो कॉन्गो में सबसे ज़्यादा अगर कोई भाषा बोली जाती है तो वो डच भाषा है, बेल्जियन भाषा बोली जाती है। Dutch means Netherlands, neither Dutch means होता है नीदरलैंड्स के लोग को डच बोला जाता है, तो वो लोग डच भाषा बोलते हैं। और बेल्जियन मीन्स बेल्जियम के लोग बेल्जियन भाषा बोलते हैं, तो वो कॉन्गो में, क्योंकि कॉन्गो के पहले रूलर कौन से थे? तो बेल्जियन थे, बाद में नीदरलैंड्स का भी थोड़ा सा प्रभाव हुआ वहाँ पर। तो यहाँ पर आप देखेंगे तो वेस्ट यूरोप जो है वो अभी भी बहुत ज़्यादा सिग्निफिकेंट है। जस्ट लाइक मैं बता सकूँ आपको तो यूनाइटेड से यूनाइटेड नेशन जो सिक्योरिटी काउंसिल है उसके अभी भी दो परमानेंट मेंबर जो हैं वो वेस्ट यूरोप से आते हैं। एक पहला तो आपका इंग्लैंड आता है, दूसरा फ्रांस आता है। फिर से अब हम बात करते हैं Central Europe के बारे में, जो कि एकदम सेंटर में, ये हो गया वेस्ट, ये हो गया सेंटर, ये हो गया सदर्न और ये हो गया ईस्ट। ठीक है, तो अभी हम Central Europe के बारे में अब बात करेंगे। तो Central Europe में जर्मनी आता है, पोलैंड आता है, लिechtenstein आता है, बहुत छोटा सा कंट्री है जो कि स्विट्ज़रलैंड और ऑस्ट्रिया के बीच में आता है। फिर से ये हो गया चे, ये हो गया चेक रिपब्लिक, ये हो गया स्लोवाकिया, फिर से ये हो गया ऑस्ट्रिया, ये हो गया हंगरी और ये हो गया स्लोवानिया। और ये नीचे में अगर आप देखेंगे, पहले ही मैं आपको बता चुका हूँ, ये शुरू हो जाता है यहाँ पर। यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो नीचे शुरू हो जाता है Balkan रीजन। सो, आपको ये मेरा ये वीडियो कैसा लगा आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं, और इस वीडियो में मैं और क्या आ, सुधार करूं जिससे कि ये वीडियो आपको और ज़्यादा समझने में आसान लगे, तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। और प्लीज़ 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 आप इस वीडियो को सब्सक्राइब कीजिए। थैंक्स।